दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। बड़ी खबर, बिहार पंचायत चुनाव में आंगनबाड़ी सेविका सहायिका नहीं लड़ सकेगी चुनाव, इन पर भी रोक। जी हाँ, पंचायत आम निर्वाचन 2021 को लेकर अधिसूचना की तैयारियों के बीच राज्य निर्वाचन आयोग ने अभ्यर्थी व प्रस्तावक के लिए अर्हता निर्धारित कर दिया है। इसके तहत आंगनबाड़ी केंद्र पर तैनात सेविका अथवा सहायिका किसी भी पद के लिए चुनाव मैदान में नहीं उतर सकते हैं। सेविका व सहायिका चुनाव मैदान में उतरने वाले किसी भी व्यक्ति का प्रस्ताव भी नहीं बन सकते हैं। अलावा इसके लोक अभियोजक तथा जीपी भी चुनाव लड़ने के लिए पात्र नहीं होंगे। साथ ही वे किसी भी प्रत्याशी का प्रस्तावक भी नहीं बन सकेंगे। बड़ी खबर, आरजेडी में अब खुली जंग, तेज प्रताप बोले जगदानंद पर कार्रवाई नहीं हुई तो पार्टी की किसी भी गतिविधि में भाग नहीं लूंगा। जी हां, राष्ट्रीय जनता दल में घमासान तेज होता जा रहा है। लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह के खिलाफ आर पार की लड़ाई का मोड़ बनाकर कूद पड़े हैं। अपने समर्थक आकाश यादव को राजद छात्र इकाई के अध्यक्ष पद से हटाए जाने से आग बबूला तेज प्रताप ने कहा कि जगदानंद सिंह ने पार्टी के संविधान का उल्लंघन किया है और अगर उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होती है तो वह कोर्ट जाएंगे। इसके साथ ही तेज ने कहा कि उन पर कार्रवाई नहीं होने तक मैं पार्टी की किसी भी गतिविधि में भाग नहीं लूंगा। बड़ी खबर, बिहार के सीएम को पीएम का बुलावा, जातीय जनगणना के मसले पर 23 अगस्त को नीतीश से मिलेंगे मोदी, तेजस्वी भी करेंगे मुलाकात। जी हां, जातीय जनगणना पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नीतीश कुमार को मिलने का समय दे दिया है। 23 अगस्त को पीएम ने सीएम को मिलने के लिए बुलाया है। नीतीश कुमार ने पीएम के पास जातीय जनगणना कराने को लेकर सर्व प्रतिनिधि मंडल के मिलने का समय मांगा था। इसके बाद पीएमओ से यह सूचना आई है कि बुलावा आ गया है। सीएम नीतीश कुमार ने इसकी जानकारी ट्वीट करके दी है। इसके अलावा आपको बता दें कि नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव भी पीएम मोदी से मुलाकात करेंगे, वह भी प्रतिनिधि मंडल में शामिल होंगे। बड़ी खबर, तेज रफ्तार वाहनों की गति को पकड़ने के लिए चौराहों पर लगेंगे विशेष कैमरे, पकड़ाए तो देना पड़ सकता है पाँच से दस हजार का जुर्माना। जी हाँ, ट्रैफिक नियम को और सख्त करते हुए सरकार ने अब ट्रैफिक नियम को तोड़ने वालों के नाम नोटिस भेजने का प्रावधान किया है। इस काम को करने के लिए राज्य प्रवर्तन एजेंसियों को लगाया गया है। सरकार का कहना है कि अब यातायात नियमों के उल्लंघन करने से संबंधित अपराध होने पर अपराधी को पंद्रह दिनों के भीतर नोटिस भेजा जाएगा। साथ ही चालान के निपटने तक इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड पास में रखना होगा। आपको बता दें कि नए नियम के तहत यातायात कानूनों का पालन कराने के लिए इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों का प्रमुखता से इस्तेमाल किया जाएगा। इनमें स्पीड पकड़ने वाला कैमरा, मोटर के डैशबोर्ड पर लगाने वाला कैमरा ऑटोमेटिक नंबर प्लेट की पहचान संबंधित उपकरण, वजन बताने वाले मशीन और अन्य इलेक्ट्रॉनिक उपकरण शामिल है। साथ ही आपको बता दें कि खतरनाक तरीके से वाहन चलाने पर अब पाँच हजार रुपये तक का जुर्माना देना होगा और शराब पीकर वाहन चलाने पर दस हजार रुपये तक का जुर्माना का प्रावधान है। स्पीड रेसिंग पर पाँच हजार रुपये तक का जुर्माना देना होगा। अब बिना परमिट वाला वाहन चलाने पर दस हजार रुपये तक के जुर्माने का प्रावधान किया गया है। बड़ी खबर, राज्य में बिजली की कमी होगी दूर, 250 मेगावाट सोलर बिजली की खरीद का फैसला, निविदा की प्रक्रिया लगभग पूरी। जी हां, गैर परंपरागत ऊर्जा को बढ़ावा दे रही नीतीश सरकार 250 मेगावाट और सोलर बिजली की खरीद करेगी। खरीद की दर क्या हो, इसके लिए जल्द ही बिहार विद्युत विनियामक आयोग के समक्ष याचिका दायर की जाएगी। आयोग यह तय करेगा कि अगले 25 वर्ष तक बिहार को किस दर पर बिजली मिलेगी। बिहार में 250 मेगावाट सोलर बिजली उत्पादन की प्रक्रिया Bihar renewable energy development agency की ओर से शुरू की जा रही है। पूरे राज्य में खाली पड़े सरकारी, गैर सरकारी या अनुपयोगी जमीन पर सोलर बिजली का उत्पादन होना है। बिजली उत्पादन का मॉडल रेस्को होगा, यानी बाहरी एजेंसी आएगी वहां सोलर बिजली का उत्पादन करेगी। उत्पादित बिजली को बिडरा बिहार विद्युत विनियामक आयोग की ओर से यह तय दर के अनुसार खरीदेगी। अगली बड़ी खबर, पटना में सबसे अधिक बिजली चोरी, नालंदा दूसरे पायदान पर, तेरह दिनों में पकड़े गए 336 मामले। जी हां, राज्य में बिजली चोरी के अब तक के सबसे अधिक मामले पटना के पेशेश क्षेत्र से सामने आया है। यहां तेरह दिनों में 336 मामले पकड़े गए हैं। साथ ही दोषियों पर फाइन कर उनसे दो करोड़ तेईस लाख रुपए की वसूली की गई है। इसके साथ ही नालंदा में तीन दिनों में इकहत्तर मामले पकड़े गए हैं। साथ ही तीस लाख रुपए की वसूली भी की गई है। भागलपुर शहर में सोलह मामले बिजली चोरी के पकड़े गए हैं और आठ लाख रुपए जुर्माने के रूप में वसूल किए गए हैं। इसके अलावा राज्य के सभी जिलों में बिजली चोरी के खिलाफ अभियान चलाया जा रहा है। बिजली चोरी के मामले में नालंदा दूसरे नंबर पर और भागलपुर तीसरे नंबर पर है। बड़ी खबर, ग्रामीण इलाकों में नल जल योजना में देश के टॉप चार राज्यों में बिहार, गुजरात, महाराष्ट्र को छोड़ा पीछे। जी हां, बिहार ग्रामीण इलाकों में नल जल योजना पहुंचाने में देश के चार टॉप राज्यों में शामिल हो गया है। गोवा, तेलंगाना और हरियाणा के बाद बिहार में सबसे अधिक गाँव में नल जल योजना के तहत कनेक्शन दिए गए हैं। बिहार में एक दशमलव चौरासी प्रतिशत घरों में कनेक्शन के साथ दो हज़ार उन्नीस में योजना की शुरुआत हुई थी, जो अब तक छियासी दशमलव छियानवे प्रतिशत ग्रामीण घरों तक पहुंच चुकी है, जबकि गोवा और तेलंगाना में सौ फीसदी और हरियाणा में निन्यानवे दशमलव छियानवे फीसदी ग्रामीण घरों में नल जल का कनेक्शन दिया गया है। बड़ी खबर, बाढ़ राहत पैकेज की जल्द होगी घोषणा, सीएम नीतीश बोले केंद्र से मदद की मांग करेंगे। जी हां, बाढ़ को लेकर मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य में बाढ़ राहत पैकेज की घोषणा की जाएगी। साथ ही उन्होंने कहा कि बाढ़ से हुई क्षति के मामले में मदद के लिए हम लोग अपनी तरफ से केंद्र सरकार से मांग करते हैं, यह हम लोगों का प्रावधान है। उन्होंने कहा कि इस बार गंगा नदी का जल स्तर बढ़ा है, उसी के चलते बहुत जगहों पर नुकसान हुआ है। उन्होंने कहा कि यह कोशिश रहती है कि बाढ़ पीड़ितों में कहीं कोई छूटी न जाए। उन्होंने कहा कि बाढ़ पीड़ित लोगों को रहने की व्यवस्था कराने के साथ साथ उनकी मदद की जा रही है। फसल की जो क्षति हुई है या खेती में जो नुकसान हुआ है उसके लिए भी काम करना है। मवेशियों के लिए भी हम लोग व्यवस्था कर रहे हैं, उनके रहने का भी इंतजाम किया गया है, चारे की व्यवस्था की गई है। बड़ी खबर, अगले 24 घंटे में कई जिलों में होगी भारी बारिश, विभाग ने जारी किया मेघ गर्जन और ठनका का अलर्ट। जी हाँ, राज्य के कई जिलों में पिछले 24 घंटे में भारी बारिश की स्थिति देखी गई है। विशेषकर उत्तर बिहार के जिलों में कई जगहों पर अति भारी बारिश की सूचना है। पटना सहित राज्य के 21 जिलों में अगले 24 घंटों में आकाशीय बिजली और मेघ गर्जन की आशंका है। मौसम विज्ञान केंद्र पटना की ओर से इन जिलों के लिए अलर्ट जारी किया गया है। झारखंड की ओर से चक्रवर्ती परिसंचरण की स्थिति बनी हुई है और जमशेदपुर से होकर ट्रफ लाइन गुजर रही है। जिन जिलों के लिए अलर्ट जारी किया गया है उसमें किशनगंज, सुपौल, मधेपुरा, सहरसा, अररिया, पूर्णिया, कटिहार, बक्सर, भोजपुर, रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद, अरवल, पटना, गया, नालंदा, शेखपुरा, बेगूसराय, लखीसराय, नवादा, जहानाबाद, भागलपुर, खगड़िया, मुंगेर और जमुई जिले में एक या दो स्थानों पर गरज तड़क के साथ आकाशीय बिजली गिरने की आशंका है। बड़ी खबर, बिहार के नौ जिले कोरोना फ्री, 24 घंटे में 16 नए संक्रमित मिलने के बाद एक्टिव केस घट एक सौ सतासी पहुंचा, संक्रमण की रफ्तार घटी है, कोरोना का खतरा नहीं। जी हाँ, बिहार के 38 जिलों में 9 जिले पूरी तरह से कोरोना मुक्त हो गए हैं। यह संक्रमण का एक भी मामला नहीं है। साथ ही 12 ऐसे जिले हैं जहां एक्टिव मामलों की संख्या 3 से कम है। यह जिले भी कोरोना फ्री रेस में आ गए हैं। एक्सपर्ट का कहना है कि संक्रमण की रफ्तार कम हुई है, लेकिन खतरा टला नहीं है। थोड़ी सी लापरवाही न सिर्फ कोरोना फ्री जिलों में मामले बढ़ेंगे, बल्कि इससे कंट्रोल करना मुश्किल होगा। यही कारण है कि सरकार भी लोगों से बार-बार मास्क और सोशल डिस्टेंस का पालन करने की अपील कर रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार के 9 जिले जो कोरोना फ्री हो गए हैं उनमें बांका, बक्सर, जमुई, कैमूर, नवादा, पूर्वी चंपारण, शेखपुरा, शिवहर और सिवान शामिल है। बड़ी खबर, एनडीए की परीक्षा में अब लड़कियां भी होंगी शामिल। जी हां, सुप्रीम कोर्ट ने बेटियों के हक में एक बड़ा फैसला सुनाया है। शीर्ष अदालत ने लड़कियों को भी राष्ट्रीय रक्षा अकादमी यानी कि एनडीए की प्रवेश परीक्षा में शामिल होने की अनुमति दे दी है। साथ ही संघ लोक सेवा आयोग को आदेश दिया है कि वह इस फैसले का प्रचार करे। एनडीए परीक्षा 5 सितंबर को होने जा रही है। हालांकि जस्टिस संजय किशन कौल के अध्यक्षता वाले पीठ ने कहा है कि यह अंतरिम फैसला है और परीक्षा का परिणाम याचिका के अंतिम निर्णय के अधीन होगा।
बड़ी खबर, गंगा का जलस्तर रेल ट्रैक के करीब बरकरार, आज नौ ट्रेनें रहेगी निरस्त। जी हाँ, गंगा के जलस्तर में वृद्धि के कारण छठे दिन भी भागलपुर रेलखंड पर ट्रेनों का परिचालन ठप रहा। कई ट्रेनों रद्द कर दी गई है तो कुछ ट्रेनें परिवर्तित मार्ग से चलाई गई है। कुछ ट्रेनों को शॉर्ट टर्मिनेट कर दिया गया है। इसी बीच रेलवे गंगा के जलस्तर पर नजर बनाए हुए हैं। पानी का स्तर कम होने लगा है। संभावना है कि एक दो दिनों में ट्रेन सेवा शुरू कराई जा सकती है। आपको बता दें कि आज जिन ट्रेनों को रद्द किया गया है उनमें Sahibganj Danapur, Sahibganj intercity special, Bhagalpur Jaynagar special, Banka Rajendra Nagar intercity special, Bhagalpur Muzaffarpur, Bhagalpur Janseva express, Malda Kiul special, Jamalpur Bhagalpur Jamalpur passenger special, Sahibganj Jamalpur Sahibganj passenger special, Jamalpur Kiul Jamalpur passenger special और जमालपुर साहिबगंज जमालपुर पैसेंजर स्पेशल शामिल है। बड़ी खबर, BPSC Bihar police SI sergeant exam 2021 की बदलेगी तारीख, बढ़िए अब कब होगी परीक्षा। जी हां, बिहार में पंचायत चुनाव की तिथि की घोषणा के बाद अब इस बात की चर्चा तेज हो गई है कि बिहार पुलिस में दारोगा और सार्जेंट के 2213 पदों के लिए 5 दिसंबर को प्रस्तावित प्रारंभिक लिखित परीक्षा की तारीख बदलेगी। सूत्रों का कहना है कि बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग ने पंचायत चुनाव की घोषणा के बाद नई तारीख पर विचार शुरू कर दिया है। संभावना है कि अब परीक्षा लिखित परीक्षा दिसंबर के आखिर या जनवरी में आयोजित हो। बड़ी खबर, बिहार में खुलेंगे तियालीस सिलाई कटाई प्रशिक्षण केंद्र, कोरोना से मृत लोगों के परिजनों को भी मिलेगा प्रशिक्षण। जी हाँ, राज्य के तियालीस जगहों पर सिलाई कटाई प्रशिक्षण केंद्र खोले जाएंगे। इन केंद्रों पर कोरोना से मृत लोगों के परिजनों को प्रशिक्षण में प्राथमिकता दी जाएगी। उद्योग मंत्री सैयद शाहनवाज हुसैन ने खादी मॉल परिसर में बिहार राज्य खादी ग्राम उद्योग बोर्ड द्वारा संचालित सिलाई कटाई प्रशिक्षण केंद्र का शुभारंभ किया है। इसमें 25 महिलाओं बच्चियों को तीन माह का प्रशिक्षण देकर उन्हें रोजगार के लायक बनाया जाएगा। उन्होंने कहा कि पूरे राज्य में ऐसे कुल तियालीस प्रशिक्षण केंद्र खोले जाएंगे, जिनमें खादी सूत कताई, रेशमी सूत कताई, खादी बुनाई समेत अन्य कई तरह के प्रशिक्षण कार्यक्रम चलाया जाएगा। बड़ी खबर, बिहार में अब 9 मीटर से अधिक ऊंचे भवनों को हर हाल में लेना होगा अग्नि सुरक्षा का प्रमाण पत्र। जी हाँ, राज्य में अब 9 मीटर से ऊंचे भवनों को अग्नि सुरक्षा का प्रमाण पत्र लेना होगा। अग्नि सुरक्षा को लेकर बनाए गए नियमावली 2021 में कई महत्वपूर्ण बदलाव किए गए हैं। इसके तहत अब 9 मीटर से अधिक ऊंचाई वाले शैक्षणिक भवन, 300 वर्ग मीटर वाले भवन जिसमें सभा कक्षा हो और दो से अधिक बेसमेंट वाले भवनों के लिए फायर ऑडिट जरूरी है। इसके उल्लंघन करने पर छह माह की सजा या पचास हजार रुपये जुर्माना लग जाएगा। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि आरजेडी में हो रहे घमासान के बीच कौन सही है, तेज प्रताप यादव या जगदानंद सिंह? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।